अस्सलाम वालेकुम आज बनाएंगे हम pizza. तो पिज़्ज़े को हम withoutoven बनाएंगे। यहाँ पे मैं आपको दो तरीके की pizza की रेसिपी दूंगी। सबसे पहला pizza है veg pizza. तो इसके लिए मैंने पनीर लिया है, कुछ कॉर्न लिया है, अनियन स्लाइस ली है और शिमला मिर्च ली है और टमाटो की स्लाइस ली है। तो चलिए जी, सबसे पहले हम सॉस बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून pizza sauce लिया है, वन टेबल स्पून ही मैंने शेज़वान सॉस लिया है और वन टेबल स्पून ही इसमें हम टमाटो केचप मिलाएंगे, जो इस सॉस के टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ा देगा और बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर निकल के आएगा। सारी चीज़ों को मिक्स करके हम साइड में रख लेंगे। आप चाहें तो सिर्फ pizza सॉस भी लगा सकते हैं और ये सारे सॉस होममेड हैं। तो अगर आपको रेसिपी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। यहाँ पे pizza base मैंने मार्केट वाले लिया है। अगर आपको pizza base की भी रेसिपी चाहिए तो वो भी कमेंट सेक्शन में बनाइएगा। यहाँ पे मैंने सॉस को अच्छे से स्प्रेड कर दिया है pizza base में और यहाँ पे मैंने अनियन को लगा दिया है। सबसे पहले आप अपनी पसंद की कोई भी वेजेस लगा सकते हैं, जो अवेलेबल हो वो आप लगा लें। मेरे पास जो अवेलेबल थी वो मैंने लगा दिए। बस आपने एक ही इस तरीके से आपने अपनी वेजेस को कट करना है जिसमें हर चीज़ में सिमिलरिटी बनी रहे। ये pizza बहुत ही मज़ेदार बन के रेडी होगा, बहुत ही जल्दी बन जाएगा। अब यहाँ पे मैंने सारी वेजीज़ ऐड कर दी है, ऊपर से मोज़रेला चीज़ ऐड कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ठंड है तो उसके लिए चीज़ जो है वो तो आपस में चिपक गई थी। तो ये जैसे ही ये गर्म होगी, मेल्ट होगी तो ये नॉर्मल आ जाएगी। ऊपर से हम pizza की सीजनिंग को स्प्रेड कर देंगे, डाल देंगे और कुछ चिली फ्लेक्स को ऐड कर देंगे। अच्छे से आपने भर भर के हर चीज़ डालनी है जिससे हमारे जो पिज़्ज़े में फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छे से आए। ऊपर से कुछ और वेजेस लगा देंगे जिससे कि ये थोड़ा और अट्रैक्टिव लगे, थोड़ा और अच्छा लगे। कॉर्न डाल देंगे और ऊपर से थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ और स्प्रेड कर देंगे सीजनिंग लगाने के बाद, जिससे कि हमारी जो वेजीज़ हैं वो फीकी फीकी नहीं लगे हमें। तो यहाँ पे चीज़ मैंने थोड़ी सी स्प्रेड कर दी है। अब ऐसी जो टीन होती है आपकी, जो मोल्ड होते हैं केक के, उसके नीचे जो टीन होती है उस पर मैंने रखा है। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल स्टील की प्लेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से ये बन जाएगा। तो इस पर हम इस पर सेट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने होम मेड ओवन का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पे मैंने पुरानी कढ़ाई ले ली है, उस पर नीचे सॉल्ट डाला है और एक स्टैंड रख दिया है और अच्छे से इसको गर्म कर लिया है। तो बस इसमें हम अपना pizza ट्रांसफ़र कर देंगे और इसको लो फ्लेम में पकने देंगे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए, या जितनी देर में आपका pizza पक जाता है। बीच बीच में आप चेक करते रहिएगा। ये देखिए यहाँ पे ये पूरी तरह से चीज़ मेल्ट हो चुकी है, pizza पूरी तरह से कुक हो चुका है और जो बेस है वो भी हल्का सा क्रिस्पी जैसा कि pizza का होता है वैसे ही हो चुका है। तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छा और टेस्टी pizza बन के रेडी हो गया है। अभी मैं यहाँ पे आपको कट करके भी दिखा रही हूँ। ओवरलोडेड चीज़ से है तो ये देखिए कितना अच्छा सा चीज़ पुल आउट हो रहा है और पूरी तरह से ये कुक है। तो इस तरह से मज़ेदार सा pizza घर पे ही बना के आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए जी चलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी की तरफ, जो कि है नॉन वेज पिज़्ज़े की। इसमें मैंने चिकन का इस्तेमाल किया है।
यहाँ पे मैंने थोड़ा सा चिकन ले लिया है और उसको मैंने बोनलेस चिकन है ये, उसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में क्यूब्स में कट कर लिया है। इस पर वन टीस्पून में कश्मीरी रेड चिली पाउडर मिला रही हूँ, जिससे एक अच्छा सा कलर आएगा। वन फोर टी स्पून मैंने इसमें ब्लैक पेपर मिलाया है, थोड़ा सा चाट मसाला मिलाया है और वन टीस्पून ही मैंने इसमें सॉल्ट ऐड करा है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको मैरिनेट होने के लिए रख देंगे बस 10 से 15 मिनट के लिए। और अगर आप चाहें तो फ़ौरन भी बना सकते हैं, लेकिन अगर मैरिनेट कर लेंगे तो चिकन के अंदर तक टेस्ट चला जाएगा। अब 10 से 15 मिनट के बाद मैंने एक पैन में थोड़ा सा बटर लिया है, करीब वन टीस्पून, और इसमें ये अपना चिकन हम ऐड कर देंगे। बहुत थोड़ा सा चिकन है, करीब सौ ग्राम होगा ये। और इसको अच्छे से सौते करेंगे जिससे इसका कच्चापन चला जाए। और जैसे इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा, इसको कवर करके लो फ्लेम में पकने के लिए रख देंगे और चिकन अपने ही वाटर जो रिलीज़ करेगा उसमें ही पक जाएगा ये। तो यहाँ पे तीन से चार मिनट में ये पूरी तरह से पक गया था। या आप अपने चिकन के हिसाब से देख लीजिएगा वो कितनी देर में पकता है। पूरी तरह से टेंडर भी हो चुका है, तो बस इसको हम हल्का सा सौटे करेंगे और साइड में निकाल लेंगे। ये कुछ वेजीज़ हैं जिसमें कॉर्न है, शिमला मिर्च है, अनियन है और टमाटो है। नॉर्मल वेजीज़ जो घर पे अवेलेबल होती हैं वही हैं, आप अपनी पसंद की कोई भी वेजीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी जो पिज़्ज़ा सॉस हमने पहले बनाया था वो ही मैं पिज़्ज़ा बेस पे लगा रही हूँ। यहाँ पर भी मैंने बाज़ार वाला जो मार्केट में पिज़्ज़ा बेस मिलता है वो लिया है और उसके ऊपर सॉस को अच्छे से स्प्रेड कर देना है आपने, जिससे कि वो अच्छे से फ्लेवर और टेस्ट दे। उसके ऊपर अनियन लगा देंगे हम। यहाँ पे मैंने क्योंकि चिकन को क्यूब्स में कट किया है तो यहाँ पे मैंने बाकी सारी वेजेस को भी क्यूब्स में ही कट किया है, जिससे सिमिलरिटी बनी रहे और देखने में थोड़ा अट्रैक्टिव लगे। तो यहाँ पे अनियन मैंने पूरी तरह से लगा दिया है और फिर अब इसके ऊपर हम शिमला मिर्च लगा रहे हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब किया करें और इंस्टाग्राम में भी मुझे फ़ॉलो कर लें और फेसबुक में भी मुझे फ़ॉलो कर लें, दोनों जगह फ़ॉलो कर लें। लिंक मैं आज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूँगी, तो प्लीज़ ज़रूर करिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी किया करें। अब इसके ऊपर हम अपना चिकन लगा देंगे। फिर मैंने इसमें मोज़रेला चीज़ डाली है और ऊपर से जो वेजीज बचा के मैंने थोड़ी सी साइड में रखी थी वो भी ऐड कर देंगे, जिससे इसमें थोड़ा सा और कलर ऐड हो जाएगा और फ्लेवर भी बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे कॉर्न लगा देंगे और चिकन भी थोड़ा सा साइड में रखा था तो वो भी मैंने इस पर ऐड कर दिया है। बहुत ही मज़ेदार से दोनों पिज़्ज़े बन के रेडी हुए थे, तो प्लीज़ इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा एक बार और घर में ही आप बहुत ही आराम से बना सकते हैं और होममेड पिज़्ज़े का लुत्फ़ ले सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान है। ऊपर से हम पिज़्ज़ा सीजनिंग डाल देंगे। अच्छे से आपने सारी चीज़ों को डालना है जिससे कि अच्छा सा एक टेस्ट निकल के आए और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स को भी स्प्रेड कर देंगे। अब वही होममेड ओवन जिसमें हमने अपना पहला पिज़्ज़ा बनाया था उसमें ही हम इसको भी रख देंगे और इसको भी कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए या जितनी देर में ये बनता है उतनी देर के लिए पकाएँ। 10 से 15 मिनट जब हो जाएंगे तो एक बार इसको चेक करेंगे। 12 मिनट में मेरा ये पिज़्ज़ा बन के रेडी हो गया था। तो ये देखिए ये इतने अच्छे से बेक हुआ है कि आपको साइड में दिख रहा होगा कि मतलब चीज़ इतनी अच्छे से पुल आउट हुई है।
और पूरी तरह से ये नीचे से हल्का सा क्रिस्पी था, बीच से पूरी तरह से सॉफ्ट था तो बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर बन के आया था। तो प्लीज़ ट्राई ज़रूर करिएगा और फिर मुझे कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दीजिएगा। तो ये देखिए चीज़ भी कितने अच्छे से पुल आउट हो रही है, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर निकल के आया था और घर का है तो टेंशन की कोई बात ही नहीं। I hope viewers आपको मेरा एफर्ट पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। अल्लाह।